करते।
Sadho का शास्त्रन सुन कीनो, अन्न पावनी भगत नहीं साधी, भूखे अन्न न दीनो। टेक। काम ना बिसरियो ਡਿੰਬ ਨਾ ਤਿਆਗਿਓ, ਲੋਭ ਨਾ ਵਿਸਾਰਿਓ ਦੇਵਾ। ਪਰ ਨਿੰਦਾ ਮੁਖ ਤੈ ਨਹਿ ਛਾੜ, ਨਿਫਲ ਭਏ ਸਭ ਸੇਵਾ। ਬਾਟ ਪਾੜ ਕਰ ਮੂਸ ਪਰਾਓ, ਉਦਰ ਭਰਿਓ ਅਪਰਾਧੀ। ਹੋਵੈ ਅਪਰਾਧੀ ਕੇਸੋ ਨਾ ਸਿਮਰਿਓ, ਅਹੰ ਅਵਿਦਿਆ ਸਾਧੀ। ਹਰਿ ਅਰਪਨ ਕਰ ਭੋਜਨ ਕੀਨੋ, ਕਥਾ ਕੀਰਤ ਨਹੀਂ ਜਾਣੀ। RAM ਭਗਤ ਬਿਨ ਮੁਕਤ ਨ ਪਾਵੈ, ਅਮਰ ਜੀਵ ਗਰਾਬੈ ਪ੍ਰਾਨੀ। ਚਰਨ ਕੰਵਲ ਅਨੁਰਾਗ ਨ ਉਪਜਿਓ, ਭੂਤ ਦਇਆ ਨਹੀਂ ਪਾਲੀ। ਰਵਿਦਾਸ ਪਲ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਮਿਲ, ਪੂਰਨ ਬ੍ਰਹਮ ਸਦਾ ਪ੍ਰਤਪਾਲੀ।
आदरणीय गुरु प्रसाद संगत जी, धन धन जगत गुरु SATGURU RAVIDASS MAHARAJ सब जीवों को बाहरी आडंबरों का त्याग कर संतों की संगत में जाकर प्रभु का स्मरण कर अमोलक जन्म को सफल करने का कल्याणकारी उपदेश देते हैं।
Sadho का शास्त्रन सुन कीनो, अन्न पावनी भगत नहीं साधे, भूखे अन्न न दीनो। टेक।
Sadho का शास्त्र सुन कीनो, अन्न पावनी भगत ने साधे, भूखे अन्न न दीनो। हे साधो, प्रभु की प्रेमा भक्ति के बिना शास्त्रों को सुनने का कोई लाभ नहीं है। जब तक जीव प्रभु की प्रेमा भक्ति नहीं करता और जीवों पर दया नहीं करता, भूखों को अन्न नहीं देता, तब तक जीवों को कोई लाभ प्राप्त नहीं होता।
काम ना बिसरियो ਡਿੰਬ ਨਾ ਤਿਆਗਿਓ, ਲੋਭ ਨਾ ਵਿਸਾਰਿਓ ਦੇਵਾ। ਪਰ ਨਿੰਦਾ ਮੁਖ ਤੈ ਨਹਿ ਛਾੜ, ਨਿਫਲ ਭਏ ਸਭ ਸੇਵਾ।
काम न बिसारियो, डियंब न त्याग्यो, लोभ न बिसारियो देवा। पर निंदा मुख ते नहीं छाड़, निफल पई सब सेवा। इस जीव ने कामनाओं का त्याग नहीं किया और बाहरी आडंबरों को भी नहीं त्यागा और लोभ का त्याग भी नहीं किया, और इस जीव ने मुख से पराई निंदा को भी नहीं छोड़ा। इस प्रकार ऐसे बाहरी आडंबर करने से जीव की जो सभी सेवा है निष्फल चली जाती है और जीव को प्रेमा भक्ति के बिना प्रभु की प्राप्ति नहीं होती।
बाट पाड़ कर मुस पराओ, उदर भरियो अपराधी। होवै अपराधी के सो ना सिमरियो, अहं अविद्या साधी।
बाट पाड़ कर मुस परायो, उदर पयो अपराधी। होवे अपराधी के सो ना सिमरियो, अहं विद्या साधी। जे जीव भक्ति के श्रेष्ठ मार्ग को छोड़कर परमात्मा को भूलकर प्रभु के निज घर के रास्ते को छोड़कर और रास्ते पर चलने लगा है और केवल अपने पेट भरने तक ही सीमित रहकर प्रभु को बुलाकर अपराधी बना हुआ है। क्योंकि ये जीव आडंबरों में फंसकर अपराधी बनकर प्रभु का सिमरन नहीं करता और अज्ञानता में फंसकर अमोलक जन्म को निष्फल गवा रहा है।
हर अर्पण कर भोज न कीनो, कथा कीरत नहीं जानी। राम भगत बिन मुकत न पावै, अमर जीव ग्राभै प्राणी।
हर अर्पण कर भोजन कीनो, कथा कीर्तन नहीं जाने। जे जीव हर की भक्ति नहीं करता और गरीबों को भोजन नहीं खिलाता, पाप प्रभु का स्मरण कर जीवों पर दया नहीं करता और पल भर भी प्रभु की कथा कीर्तन को श्रवण नहीं करता, इसलिए दुखी होता है। राम भगत बिन मुक्त ना पावे, अमर जीव ग्राभे प्राणी। प्रभु की भक्ति के बिना जे जीव मुक्ति प्राप्त नहीं कर सकता और ये जो जीव इस संसार में अमर पद मुक्ति प्राप्त करने के लिए आया है, पर परमात्मा को भूलकर ये जीव अज्ञानता में फंसकर अमोलक जन्म को निष्फल गवा रहा है और अहंकार को प्राप्त होकर परमात्मा की भक्ति को छोड़कर ये जीव दुखी हो रहा है।
चरण कंवल अनुराग ना उपज्यो, पूत दया नहीं पाली। रविदास पल साध संगत मिल, पूरन ब्रह्म सदा प्रतिपाले।
चरण कमल अनुराग न उपज्यो, पूत दया नहीं पाली। रविदास पल साध संगत मिल, पूरन ब्रह्म सदा प्रतिपाली। इस जीव ने अमोलक जन्म में आकर प्रभु के चरणों कमलों के साथ प्रेम नहीं किया। इसके हृदय में प्रभु के चरण कमलों के प्रति वैराग उत्पन्न नहीं हुआ और जीव ने पल भर भी जीवों पर दया नहीं की। SATGURU RAVIDASS MAHARAJ JI उपदेश देते हैं कि इस जीव ने अमोलक जन्म में आकर पल भर भी साध संगत में जाकर पूर्ण ब्रह्म प्रभु जो हमेशा जीवों की प्रतिपालना करता है उसकी भक्ति नहीं की, इसलिए ये जीव अमोलक जन्म में दुखी होता है। भाव इस जीव ने पल भर भी संतों की संगत में जाकर जो संसार के कण कण में परिपूर्ण ब्रह्म जो हमेशा जीवों की प्रतिपालना करता है उसकी भक्ति नहीं की, इसलिए दुखी होता है। इसलिए सब जीवों को संतों की संगत में जाकर प्रभु की भक्ति कर अमोलक जन्म सफल करना चाहिए। जय गुरुदेव।